हेलो फ्रेंड्स, civil guru में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम tv Cabinet का डिजाइन AutoCAD में 2D में और 3 डायमेंशन यानी कि 3D में Revit में कैसे करते हैं वो देखने वाले हैं। आशा करता हूं कि आज का वीडियो आपको पसंद आएगा। अगर अभी तक civil guru चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन और ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए ताकि हर वीडियो की आने वाली नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। लाइक करें और अपने मित्रों के साथ भी शेयर करें। चलिए वर्क स्टार्ट करते हैं।
तो फ्रेंड्स, एक इमेज आपके सामने है, वो टैब tv Cabinet आज हम AutoCAD में 2D में और Revit में 3D में बनाएंगे। तो सबसे पहले आउट टू आउट डायमेंशन देख लेते हैं। आप देख सकते हो कि 83 इंच लेंथ है और जो हाइट है वो 68.8 इंच है। तो वो हमने लेंथ और विड्थ इसकी देख ली है। अब AutoCAD में जाते हैं। AutoCAD का इंटरफेस आपके सामने है। अभी यहाँ पे हम जो उसकी लेंथ और विड्थ हमने यहाँ पे फ़ोटो में देखी थी वो क्रिएट करते हैं। L line command, L enter, 83 inches enter, फिर ऊपर का डायमेंशन फिर से देख लेते हैं, 68.8 इंचेस एंटर, फिर से 83 इंचेस एंटर और नीचे आके सी एंटर क्लोज कर देगा तो आप क्लोज हो जाएगा। अभी डायमेंशन चेक कर लेते हैं एक बार फिर से। लेंथ है 6 फीट 11 इंचेस यानी कि 83 इंचेस और जो उसका हाइट था एलिवेशन का वो था 5 फीट 8 इंचेस। अभी हमको इंचेस में चाहिए तो क्या करते हैं हम डी एंटर, प्राइमरी यूनिट में आने के बाद इसको आप डेसिमल में करो, फिर यहाँ पे सफिक्स है उसको आप इंचेस का सिंबल दे दो और ओके कर दो, सेट करंट करके क्लोज कर दो। तो अभी आप देख सकते हो कि जो यूनिट है हमारे वो इंचेस में आपको शो करेंगे, 83 इंचेस और 68.8 इंचेस। अभी सारे जो यूनिट है आपको वो इंचेस में शो करेंगे। आप इमेज में देख सकते हो। इससे हम अपना डिज़ाइन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले नीचे की लाइन को सिलेक्ट किया, ऑफसेट कमांड लिया और 3 इंचेस का ऑफसेट नीचे का जो बेस होता है उसके लिए हमने किया। फिर 1 फीट 1 इंचेस लिया, 1 इंचेस जो भी पार्टीशन है वो 1 इंचेस हम लेंगे और 9 उसके बाद फिर से वन इंचिस। तो नीचे का जो बॉक्स है आप देख सकते हो, जो जो यहाँ पे डायमेंशन सबके दिए हैं, 9.3 इंचेस दिया है बीच का, तो वो हमने कर दिया। और फिर से पार्टीशन था उसका हमने वन इंचेस लेके उसका ऑफसेट दे दिया। अब साइड में से हमने तीन इंचेस ऑफसेट लिया क्योंकि बेस है वो तीन इंचेस अंदर है, इसके लिए ऑफसेट तीन इंचेस एंटर, वन इंचेस पहले लिया और फिर उसके बाद तीन, तीन इंच। ये जो लाइन है वो सामने भी हमें चाहिए, तो यहाँ पे मिरर करके हम सामने वो लाइन ले लेते हैं। ओ स्नैप सेटिंग में जाके वो मिड पॉइंट सिलेक्ट नहीं हो रहा था तो उसको मिड पॉइंट सिलेक्ट करने के लिए ओ स्नैप सेटिंग में से आप जो मिड पॉइंट है उसको सिलेक्ट कर दो। सेकंड नंबर का ऑप्शन ये रहा, उसको लिया और ओके किया। अभी मिड पॉइंट आपको पिक कर सकते हो आप। और यहाँ से यहाँ हमने एक सोर्स इरेज ऑब्जेक्ट नो, हमें वो भी ऑब्जेक्ट चाहिए। T R enter, trim command से जो लाइन नहीं चाहिए वो मैं रिमूव कर लूँगा। कटिंग एज लेना है हमें, एज सिलेक्ट किया, फिर एंटर करके आगे की लाइन में रिमूव कर दूंगा। एस्केप से कमांड से बाहर आ गए, लाइन सिलेक्ट किया, O enter, offset one inches enter, इधर से और इधर से दोनों बाजू से वन इंच का ऑफसेट। फोटो हम देख सकते हैं कि अभी डायमेंशन जो लेना है वो उसके ऊपर का लेना है, तो यहाँ से ये लाइन सिलेक्ट करते हैं हम, ऑफसेट ओ एंटर, 3.9 इंचेस है जो हमने फ़ोटो में देखा, ऑफसेट लिया और फिर से वुडन पार्टीशन का थिकनेस यहाँ पे डालेंगे। उससे पहले ट्रिम कमांड से आगे की लाइन रिमूव कर लेते हैं, दोनों एज सिलेक्ट करते हैं और दोनों बाजू के जो आगे की लाइन्स है जो हमें नहीं चाहिए वो रिमूव कर लेते हैं, ट्रिम कर लेते हैं। फिर से लाइन सिलेक्ट किया, ऑफसेट वन इंचेस थिकनेस डाल दी हमने। फिर से फोटोग्राफ देखते हैं तो आप देख सकते हो यहाँ से ऊपर से टॉप से तीन इंच का ऑफसेट है, यहाँ से तीन इंच ऑफसेट ले लिया। ट्रिम कमांड से कटिंग एज सिलेक्ट कर दिया और दोनों बाजू से वो लाइन सिलेक्ट करके जो लाइन रिमूव करनी है वो लाइन रिमूव कर दिया। वन इंचीज जो थिकनेस है पार्टीशन की वो डाल दिया। फोटो में फिर से देखते हैं जो माप है वो कितना रखना है हमें। ऑफसेट कमांड, फिर हमें माप यहाँ पे डालना है 9.2 इंचीज एंटर और वन इंचीज थिकनेस एंटर।
એક પાર્સલ આવી સિદ્ધાર્થનું જશે.
तो इस प्रकार से हमने टी आर एंटर ऊपर की जो लाइन है उसको हम रिमूव कर लेते हैं। अब डायमेंशन देख लेते हैं हमारे पास कितना बचा है। थ्री पैंतीस पॉइंट चार इंचीज हमारे पास बचा है जो टीवी की जगह रहेगी। अभी हमें इसको पार्ट करना है तो D I V D V D V divide command enter. Number of segment कितने सेगमेंट है, तीन सेगमेंट है, थ्री एंटर। पॉइंट स्टाइल हमने बदली हुई थी तो पॉइंट हमने दिखाई दिए। अभी एल एंटर लाइन कमांड, जो जो पॉइंट हमें मिले हैं तो वहाँ से हम लाइन एंटर करेंगे, लाइन क्रिएट करेंगे। अभी आप देख सकते हो पॉइंट सिलेक्ट नहीं किया तो शिफ्ट राइट माउस क्लिक से ओ स्नैप सेटिंग में जाके यहाँ से हम नोड सिलेक्ट करेंगे यहाँ पे, तो नोड से यहाँ पे पिक करेगा। आप देख सकते हो नोड से सिलेक्शन हो पा रहा है अभी। अभी परपेंडिकुलर जो है वो सिलेक्शन में नहीं आ रहा है, तो उसके लिए अभी फिर से शिफ्ट राइट हैंड की माउस की और यहाँ से आप देख सकते हो ये लाइन लिया, सी ओ एंटर कॉपी, और यहाँ से लेते समय और यहाँ पे दूसरे नोड पे अभी सिलेक्शन में नहीं आ रहा तो फिर से जाके शिफ्ट नोड सिलेक्ट किया और यहाँ से उसको कॉपी करवा लिया।
अभी डायमेंशन चेक करते हैं उसका, तो तीनों सेम डायमेंशन में मिलना चाहिए। आप देख सकते हो 19.267 इंचेस, यहाँ बीच से ये वाला पॉइंट भी हमें इतना मिलेगा और लास्ट में भी वो डायमेंशन हमें तीन पार्ट सही तरह से हमारे हो गए हैं।
अभी ये लाइन सिलेक्ट करते हैं और जो थिकनेस है वो एंटर करने के लिए offset enter point five inches enter, एक लाइन इधर और एक लाइन इधर। इसी तरह बीच में यहाँ से यहाँ और यहाँ से यहाँ ऑफसेट ले लिया। टोटल वन इंचीस हमें पार्टीशन की थिकनेस चाहिए। वो बीच वाली लाइन सिलेक्ट करके उसको रिमूव कर लेंगे डी ई एल डिलीट की से। पॉइंट स्टाइल हम चेंज कर देंगे क्योंकि अभी हमारा पॉइंट स्टाइल का ज़रूरत नहीं है, तो हम पॉइंट स्टाइल सेकंड नंबर को सिलेक्ट करके ओके कर देंगे, तो वो पॉइंट जो दिख रहे थे वो अभी नहीं दिखेंगे। अभी इसको डिवाइड करेंगे हम डी आई वी एंटर, ये लाइन को सिलेक्ट किया, D I V enter divide, command activate हो गया। अभी कितने पार्ट हमें करने हैं तो वो पार्ट हम डालेंगे यहाँ पे, तीन पार्ट करने हैं। फिर से पॉइंट स्टाइल हम चेंज करते हैं, पॉइंट स्टाइल यूटिलिटीज़ में जाके पॉइंट स्टाइल में जाना है और यहाँ पे आपको जो भी स्टाइल पसंद हो उसको सिलेक्ट करके ओके करना है। तो जो पार्ट किए हैं वहाँ पे नोड आपको शो करेंगे। तो अभी एल एंटर लाइन कमांड से यहाँ से यहाँ एक लाइन हम ड्रॉ करेंगे, सिलेक्ट नहीं ऊपर आए तो यहाँ पे आपको परपेंडिकुलर सर्च सर्च करना है। यहाँ से नीचे रहा, ये रहा परपेंडिकुलर। अभी सिलेक्शन में दिक्कत आ रही है, अभी आ रहा है, ओके। यहाँ पे सिलेक्ट किया, एस्केप से कमांड से बाहर, फिर से एल एंटर और यहाँ से नोड सिलेक्ट करना पड़ेगा। शिफ्ट राइट हैंड की ओ स्नैप सेटिंग में जाके आप बार बार वो सेटिंग ना करना पड़े इस, तो वो आप सिलेक्ट कर सकते हो। हमने सेटिंग में जाके परपेंडिकुलर और नोड दोनों सिलेक्ट कर दिया, ओके कर दिया। आप देख सकते हो अभी नोड भी दिखा रहा है और परपेंडिकुलर लाइन का पॉइंट भी दिखा रहा है। यहाँ पे सिलेक्ट करके ओ एंटर पॉइंट टू फाइव, यहाँ पे थिकनेस मैं कम कर रहा हूँ पार्टीशन की, पॉइंट फाइव इंची ही लेते हैं, चलो पॉइंट फाइव इंचीस इधर और पॉइंट फाइव इंचीस इधर, और यहाँ पे भी point five inches point five inches का ऑफसेट ले लिया। एस्केप से कमांड से बाहर और लाइन सिलेक्ट करके उसको D E L delta delete की से उसको रिमूव कर दिया। अभी यहाँ पे एल एंटर लाइन कमांड, यहाँ पे भी हमें पार्टीशन दिखाना है, थिकनेस साइड की थिकनेस भी दिखेगी आगे से, तो इसके लिए हमने लाइन कमांड लेके उसको यहाँ पे लाइन ज्वाइंट करवा लिया। अभी आप देख सकते हो हमारा tv unit है वो अभी आपको दिखता नज़र आएगा। पॉइंट स्टाइल में फिर से हम चेंज कर लेते हैं क्योंकि नोड की अभी मुझे ज़रूरत नहीं है। पॉइंट स्टाइल चेंज कर दिया। यहाँ फोटो में हम देख लेते हैं कि कौन सा पार्ट अभी रह गया है।
अभी यहाँ पे नीचे जो बेस मैंने बोला था तीन इंचीस अंदर आ रहा है, तो ये लाइन को सिलेक्ट किया। आप देख सकते हो कि ये जो है नीचे बेस जो है वो थोड़ा अंदर की ओर है। ये वाला मैं आपको पॉइंट करके दिखा देता हूँ। ये वाला पोर्शन जो है थ्री इंचीस अंदर है और हमारे ड्राइंग में अभी हमने ये शो नहीं करवाया, तो इसको नीचे करते हैं और यहाँ पे ओ एंटर ऑफसेट तीन इंचीस, थ्री इंचीस का ऑफसेट लेंगे एंटर। और अभी T R enter edge line लेंगे, नीचे डाउन की से कटिंग एज सिलेक्ट करना है और जो लाइन कटिंग एज रखना है वो सिलेक्ट किया और फिर से एंटर करके वो लाइन रिमूव कर दिया। ये लाइन पूरी रिमूव हो जाती है। कंट्रोल जेड से आप वापस ला सकते हो और ये देख सकते हो कि पूरी लाइन सिलेक्ट यहाँ पे हो रही है, तो कोई नहीं, हम उसको मिड पॉइंट लिया एम आई मिरर से, वो पॉइंट हमारे पास आ गया। अभी यहाँ से भी हमें जो लाइन नहीं चाहिए वो हम रिमूव कर लेंगे। ये डायमेंशन अभी बीच में निकाल दिया हमने और यहाँ पे ये लाइन सिलेक्ट करके ये पॉइंट से हम यहाँ पे ये पॉइंट पे उसको सिलेक्ट कर लेंगे और टी आर एंटर और ये आगे वाली लाइन भी रिमूव कर लेंगे। इसी तरह यहाँ पे हमने रिमूव कर दिया लाइन। आप देख सकते हो नीचे बेस हमारा अभी बन चुका है। यहाँ ऊपर का पार्टीशन की थिकनेस नहीं दिखाई तो वो भी हम वन इंचेस ले लेते हैं ओ ऑफसेट कमांड से यहाँ पे और यहाँ पे दोनों बाजू वन इंचेस ऑफसेट का हमने ले लिया और थिकनेस इसकी शो करवा दी। टी आर एंटर जो लाइन इंटरसेक्ट हो रही है उसको हम रिमूव करते जाएंगे एक एक, थोड़ा फास्ट रिमूव कर लेता हूँ उसको। इस तरह से आप जो भी लाइंस है उसको ट्रिम कर सकते हो। आप काम चालू समय भी लाइन ट्रिम करवा सकते हो। हमने ट्रिम नहीं करवाया था तो अभी एक ही बार में हम पूरी जो जो लाइंस बीच में आ रही है उसको ट्रिम कर लेंगे। यही ड्राइंग को हम Revit में एंटर ले जाएंगे तो ये ट्रिम अच्छी तरह से होना चाहिए, क्योंकि डायरेक्ट यहाँ से टू डी में से थ्री डी करने में आसानी रहेगी, आपको पूरा ड्रॉ नहीं करना पड़ेगा। तो अभी रेडी है हमारा जो ड्राइंग है वो ट्रिम होके। अभी फ़ोटो देख लेते हैं क्या क्या बाकी है। वर्टिकल बॉक्सेस अभी हमने नहीं बनाए हैं, वन टू थ्री फोर पार्ट है और यहाँ पे भी एक बीच में पार्ट आ रहा है।
रेक्टेंगल कमांड लिया, यहाँ पे हम शटर के ऊपर जो हैंडल होता है वो क्रिएट करेंगे। M I enter mid line एक एंटर की लाइन कमांड से R E C enter rectangle command लिया और एक हैंडल साइज़ का डायमेंशन हमने लिया। डी एंटर तीन इंचीस बाय वन इंचीस का एक आगे से जो एलिवेशन में हैंडल दिखेगा, इसी तरह हमने एक रेक्टेंगल क्रिएट किया और यहाँ से C O enter copy command लिया और यहाँ से मिड पॉइंट से लेते हुए यहाँ पे हमने मिड पॉइंट से उसको रख दिया इस तरह से। अभी थोड़ा मुझे बहुत छोटा लग रहा है हैंडल, तो यहाँ से पिक करके उसको आप स्ट्रेच भी करवा सकते हो। आप देख सकते हो इस प्रकार से हमने थोड़ा हैंडल बड़ा कर दिया उसका। और यहाँ से बीच वाली जो लाइन है अभी आपको उसकी रिक्वायरमेंट नहीं है तो वो सिलेक्ट करके आप डिलीट कर सकते हो इस तरह से। तो बीच में इस प्रकार से हैंडल दिखा दिया। फोटो में दो दो साइड के जो ड्रॉवर है वो ओपन है, लेकिन यहाँ पे हम उसको क्लोज बताते हैं। तो तीनों साइड इस प्रकार से मिड पॉइंट से एक लाइन क्रिएट करते हैं ताकि हैंडल प्लेस करने में आसानी रहेगी, क्योंकि हैंडल पूरा जो है वो बीच में आएगा। अभी उसको सिलेक्ट किया, C O enter copy command लिया और मिड से पकड़ते हुए दोनों ओर उसको कॉपी करवा लिया। अभी दोनों वाली जो बीच वाली लाइन है, रेफरेंस लाइन जो हमने बनाई थी उसको सिलेक्ट करके उसको रिमूव कर दिया। तो इस प्रकार से हमारा ऑलमोस्ट जो है टू डी कैबिनेट ड्राइंग इस प्रकार से रेडी है। फोटो में फिर से आप देख सकते हो कि हमने पूरा डायमेंशन इसी तरह से क्रिएट करके कैबिनेट बना दिया है। अभी एक बीच में लाइन, एक पार्टीशन बीच में बनाना था वो बाकी है, तो मिड पॉइंट से एल एंटर एक लाइन बनाई, ऑफसेट कमांड लिया, पॉइंट फाइव इंचेस इधर, दोनों बाजू पॉइंट फाइव इंचेस का ऑफसेट ले लेते हैं, पॉइंट फाइव इंचेस इधर और बीच में से इधर वन इंचेस का थिकनेस उसका रेडी हो गया। वो बीच में से लाइन सिलेक्ट करके हमने डिलीट कर दिया।
T R enter trim command से जो बीच में लाइन आ रही है उसको रिमूव भी कर लिया। तो अभी इस प्रकार से हमारा tv cabinet almost 2D में रेडी है और बाकी के जो वर्टिकल बॉक्स है वो बनाने हैं। वर्टिकल बॉक्स के के लिए हमने लाइन सिलेक्ट किया और D I V divide command लिया। डिवाइड कमांड पहले भी मैंने यूज़ किया था। डी आई वी एंटर, आपको कितने सेगमेंट है वो सेगमेंट ऐड करने हैं। यहाँ पे भी हमारे पॉइंट स्टाइल करके हम नोड दिखाएंगे। यहाँ से जो भी स्टाइल आपको पसंद है वो सिलेक्ट करो, ओके करो। तो अभी हमारे one two three four five segment तैयार हो गए। फाइव सेगमेंट का जो नोड है वो आपको दिखा रहा है। अभी एल एंटर करके जो भी हमें नोड मिले हैं वहाँ पे हम लाइन कमांड से बीच में से इस तरह से लाइंस बना देंगे। फाइव सेगमेंट है उसीलिए चार नोड आएंगे, वन टू थ्री एंड फोर। तो चारों में हमने इस प्रकार से लाइन क्रिएट कर दिया। अभी सामने की तरफ भी इसी तरह के चार लाइंस आएंगे, तो सबको सब लाइन को हम सिलेक्ट करते हैं और एम आई कमांड लेते हैं, मिरर कमांड। मिरर का शॉर्टकट एम आई है। एंटर किया, मिड पॉइंट से उसको मिरर करवा लिया और यह भी जो लाइन है उसके ऑफसेट लेंगे हम थिकनेस बनाने के लिए पॉइंट टू फाइव। हम इसका थिकनेस टोटल पॉइंट फाइव इंचेस रखने वाले हैं, तो उसका जो आधा थिकनेस होगा, एक साइड का ऑफसेट होगा वो twenty point twenty five inches ही होगा। फिर से लाइन सिलेक्ट किया, ऑफसेट लिया point two five inches, enter, offset point two five inches, enter. यहाँ पे और यहाँ पे सभी जगह इस तरह से हम ऑफसेट करवा लेंगे। कॉपी कर लिया हमने दो लाइंस को, ऑफसेट नहीं करना तो आप कॉपी भी करवा सकते हो। और यहाँ पे हर एक मिड लाइन पे उसको सिलेक्ट करते जाइए इस तरह से। तो आप देख सकते हो कि पार्टीशन की थिकनेस भी हमने प्रोवाइड करवा दी है और बीच में जो लाइन है वो अभी रिमूव करनी है और इस प्रकार से सिलेक्ट करते हुए सभी एक बार में हम सिलेक्ट कर देंगे और उसको रिमूव कर देंगे। जो भी मिड लाइन हमने ड्रॉ की थी पार्टीशन करने के लिए वो पहले इस प्रकार से सिलेक्ट कर देते हैं उसको।
और उसको रिमूव कर लेते हैं। तो हमारी पार्टीशन की थिकनेस भी यहाँ पे आ गई है। अब जो लाइन बीच में दिख रही है उसको रिमूव करने के लिए T R enter trim command लेके सभी लाइंस जो पेरीफेरी में है, जो आजू बाजू में कट हो रही है, उसको हम इस प्रकार से रिमूव कर लेंगे। पॉइंट स्टाइल यहाँ पे नोड हमें दिख रहे हैं तो पॉइंट स्टाइल यूटिलिटीज़ में जाके पॉइंट स्टाइल में जाके हमने पॉइंट स्टाइल चेंज कर दी ताकि वो बीच में हमें दिक्कत ना करे। अभी सभी जो लाइन ट्रिम करवानी है वो हमने एक एक करके ट्रिम करवा ली है। थोड़ा लंबा वीडियो होगा, लेकिन आप लास्ट तक देखोगे तो कैसे हम 2D का 3D बनाते हो वो भी आपको पता चलेगा। वैसे एक एक काम यहाँ पे करते हुए टाइम भी लगता है, लेकिन आप पहले से लास्ट तक उसे देखोगे तो आपको सब पता चलेगा। अभी AutoCAD से बाहर निकल के हम Revit में एंटर करते हैं। यहाँ से हम बाहर आते हैं और यहाँ से हमारा जो Revit 2018 है वो सॉफ्टवेयर हमने ओपन किया है। यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट में जाते हैं और ओके करते हैं। हमने आपको स्क्रैच से स्टार्टिंग से लेके एंड तक बताया है, तो अभी उसको AutoCAD ड्राइंग को हम इंसर्ट करवाएंगे। इंसर्ट टैब पे जाने के बाद इंपोर्ट कैड में जाना है, जहां आपका फाइल का लोकेशन है उसको सिलेक्ट करके सेंटर टू सेंटर रखना है पोजिशनिंग को, वो ध्यान में रखना है। अब आप देख सकते हो हमारा AutoCAD का ड्राइंग हमारे Revit में इस प्रकार से आ गया है। अभी हम फ्लोर क्रिएट करेंगे, क्योंकि जो है 3D अगर आपको दिखाना है तो फ्लोर और वॉल यहाँ पे हमें चाहिए। तो पहले हम फ्लोर क्रिएट करते हैं। 9 फीट बाय साढ़े छः फीट का एक रेक्टेंगल फ्लोर लिया और यहाँ पे सिलेक्ट करके एंटर कर दिया। अभी 1 फीट का फ्लोर है, कोई दिक्कत नहीं हमें, क्योंकि अभी हमें फ्लोर तो खाली नीचे रेफरेंस के लिए दिखाना है। अभी वॉल लेते हैं हम, क्योंकि जो tv Cabinet है वॉल के सामने आएगा, तो उसके लिए हम वॉल तैयार करेंगे। वॉल कमांड लेके हम उसमें यहाँ से लेवल 1 से लेवल 2 तक और यहाँ से लोकेशन लाइन हम फिनिश फेस एक्सटीरियर रखेंगे और यहाँ से लेके यहाँ तक एक वॉल तैयार करते हैं। एस्केप से कमांड से बाहर आएंगे। अभी हम यहाँ पे 3D का अपना वर्क स्टार्ट करेंगे। कंपोनेंट में जाना है, और यहाँ से हम एक्सट्रूजन कमांड लेंगे। एक्सट्रूजन कमांड से यहाँ पे जो जो लाइन है पिक लाइन हम पसंद करेंगे। तो जो जो हम बाउंड्री है, जो यहाँ पे आप समझ लो कि ये सारे पार्टीशन है, वो tv Cabinet के सारे पार्टीशन है, उसको हमें आगे ले जाना है। तो वो सारे पार्टीशन है, आप देख सकते हो उसमें जो जो पार्टीशन है उसको हमें बाहर निकालना है, यानी कि उसको एक्सट्रूड करना है। तो वो पार्टीशन की बाउंड्री वॉल है वो सारी हम सिलेक्ट कर देंगे। वो उसमें दो हमने फ़ोटो में अभी देखा कि नीचे का जो पोर्शन है, नीचे के ड्रॉवर है थोड़े बाहर है और ऊपर का पोर्शन है सभी एक लेवल में है। तो जब पहले अब हम जो एक लेवल पे है उस लाइन को हम बाउंड्री को सिलेक्ट करते जाएंगे पिक लाइन की मदद से। तो फटाफट से हम पिक लाइन की मदद से वो सारी लाइंस सिलेक्ट करते हैं। जो जो लाइन सिलेक्ट होगी वो पिंक कलर में चेंज होगी, तो आपको पता चलेगा कौन सी लाइन सिलेक्ट हो गई है और कौन सी लाइन अभी सिलेक्ट होने की बाकी है। ध्यान में रखना है कि कोई लाइन छूट ना जाए और कोई लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट ना करे। इस प्रकार से जो भी लाइन है, जो भी पार्टीशन है, उसकी इन इनर और आउटर वॉल आपको सिलेक्ट करते जाना है। अभी कोई लाइन सिलेक्ट नहीं होगी तो वो एरर शो करेगा। हम सभी लाइन इस तरह से करते जा रहे हैं। अगर कोई लाइन रह जाएगी तो वो एरर शो करेगा, तो आपको पता चलेगा कि कहीं पे कुछ दिक्कत आ रही है। अभी यहाँ पे इतना पोर्शन हमें चाहिए, तो यहाँ से यहाँ तक हम उसको ट्रिम कमांड से पिक लाइन से यहाँ पे ले लेते हैं और यहाँ तक हम उसको एक लेवल पे एक्सट्रूजन कमांड करेंगे, रन करेंगे। अभी हमने जो जो लाइन करनी थी वो कर दिया। अब यह लाइन बीच में से आ रही है तो उसको स्प्लिट कमांड लिया, बीच में से उसको स्प्लिट किया, आप देख सकते हो इस तरह से, और ट्रिम कमांड से उसको कॉर्नर को हमने ज्वाइन कर लिया। अभी ये लाइन हमने पूरी रिमूव कर ली है यहाँ पे, और यहाँ से फिर से हमने पिक लाइन से, अगर हाईलाइट लाइन होगी तो भी आपको वो शो करेगा कि लाइन हाईलाइट हो रही है। अभी ट्रिम कमांड से दोनों लाइन को जोड़ दिया। अभी एंटर करने जा रहे हैं हम, तो अगर कोई एरर है तो वो दिखाएगा, देख लेते हैं। तो इतनी एरर रह गई है, इतनी लाइन एंड आप देख सकते हो कि इतनी लाइंस जो है जॉइंट होने की बाकी है। मैंने पहले भी बताया था कि जो जो एरर है वो Revit सॉफ्टवेयर आपको दिखा देता है।
अभी जो ये लाइन है वो मैं सिलेक्ट करके दो लाइन रिमूव करता हूँ। यहाँ पे वन और टू सिलेक्ट किया और यहाँ से क्रॉस साइन पे क्लिक करके रिमूव कर दिया। अभी ट्रिम एक्सटेंड कमांड लेके उसको कॉर्नर को जोड़ लिया। अभी ये जो एरर आती है यहाँ पे लाइन रह गई थी तो वो भी हम लाइन क्रिएट कर लेते हैं पिक लाइन की मदद से। अभी आप देख सकते हो हमने पूरा एरर कंप्लीट कर दिया लाइन, और यहाँ पे हमने फिर से एक्सट्रूजन कमांड लिया है और वो रेडी कर लेते हैं। यहाँ से सिलेक्ट करते रेक्टेंगल लेके यहाँ से हमने सिलेक्ट कर दिया और यहाँ पे उसकी डेप्थ जो है उसको हम वन फीट थ्री इंचेस रख देंगे। एंटर किया और हमारा बेस जो है वो भी रेडी है। अभी फिर से हम यहाँ पे क्रिएट पे जाएंगे, एक्सट्रूजन पे जाएंगे और वो बीच वाला पोर्शन जो है ड्रॉवर है नीचे का वो लेते हैं। तो उसके लिए लाइन से सिलेक्ट करते हुए चारों ओर जो लाइन है वो पहले क्रिएट कर लेते हैं इस प्रकार से। अभी हमने ऊपर की फेस तक लेना है तो यहाँ से हम उसको रखते हैं और ये ट्रिम एक्सटेंड कमांड से लेके यहाँ से लेके ये पोर्शन से लेके ये पूरा ज्वाइन कर लेंगे। तो इस प्रकार से बाउंड्री आ गई हमारी। अभी रेक्टेंगल से जो बीच वाले बॉक्स है वो क्रिएट करते हैं, वन टू और थ्री, दो बॉक्स कंप्लीट आए। बीच वाला जो है वो नीचे तक सिलेक्ट हो गया तो लाइन जो है वो सिलेक्ट करके हम रिमूव कर देंगे। अभी उसको सिलेक्ट करके D A L del delete की से आप डिलीट कर सकते हो उसको। फिर से हमने रेक्टेंगल लिया और इसको यहाँ पे सिलेक्ट कर दिया। अभी यहाँ पे जो एक्सट्रूजन है वो उसको हम 18 इंच रखेंगे, लेवल डिफरेंस है तो यहाँ पे हमने 18 इंच करके उसको एंटर कर दिया। अभी आप देख सकते हो मैंने 3D में उसको दिखाया है। अभी मुझे वॉल पे ले जाना है तो पहले मैं उसका जो AutoCAD वाला लेयर है उसको हाइड करता हूँ और ये पूरे जो है उसको मॉडल को सिलेक्ट करता हूँ और एडिट प्लेन में जाता हूँ। इसके बाद फ्रंट सिलेक्ट करता हूँ, फिर से वो मॉडल को पूरा जो हमने बनाया उसको सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे पिक न्यू करता हूँ क्योंकि हमें लेवल डिफरेंस है, ये हमने नीचे बना के उसको दीवार पे रखना है। तो यहाँ पे पहले मैं एक बार रख देता हूँ। अभी ये उल्टा है तो कोई दिक्कत नहीं, एक बार पहले ये लेवल पे ये प्लेन पे आ जाए तो यहाँ पे मैं उसको प्लेस करवा देता हूँ पहले सही डायमेंशन देख के। डायमेंशन तो नहीं देख रहा लेकिन सही से दीवार पे आ जाए एक बार।
अभी आप देख सकते हो रिमूव कॉन्स्टेंट मांग रहा है तो ओके कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ से फिर से उसको सिलेक्ट करना है क्योंकि अभी ये उल्टा आया है तो उसको रोटेशन कमांड लेना है और पहले एक पॉइंट सिलेक्ट करना है और 180 डिग्री उसको घुमाना है। 180 डिग्री घुमाए तो आप देख सकते हो ये अभी प्रॉपर है, लेकिन अभी ये फ्लोर से ऊंचा है। नीचे आप देख सकते हो फ्लोर लाइन से बहुत ऊंचा है, तो मूव कमांड लेके उसको पिक लाइन लेके मिड में से मैंने पिक किया और नीचे फ्लोर के मिडल में उसको प्लेस कर दिया। अभी आप उसका 3D देखोगे, 3D व्यू देखोगे तो इस तरह से आपको दिखाई देगा। तो काफ़ी अच्छा बना है, जैसे इमेज में दिखा है वैसे ही हमने ये मॉडल तैयार किया है। आप देख सकते हो रियल कलर, थोड़े कलर कॉम्बिनेशन में उसको देखते हैं। अभी उसमें हम मटेरियल अप्लाई नहीं किया, इसी वजह से एक ही कलर में दिख रहा है। अभी मैनेज में जाके मटेरियल में जाके हम जो जो मटेरियल है वो पहले क्रिएट कर लेते हैं। मटेरियल में गए, ये विंडो खुली आपके सामने, यहाँ पे जाके आपको क्रिएट न्यू मटेरियल में जाना है। उसकी आप देख लो इसमें तीन है पोर्शन। एक तो वुडन वाला जो पोर्शन है उसको हम पहले बनाते हैं वन पॉइंट, हम उसको वॉल का पेंट तैयार करते हैं। वाइट पेंट हम वॉल में रखते हैं क्योंकि बैक साइड जो वॉल है उसमें भी कलर आपको देना पड़ेगा। ग्राफिक यूज रेंडर अपीयरेंस देना है। अपीयरेंस में जाके एसेट ब्राउज़र में जाना है और यहाँ से आपको सर्च करना है पेंट। ऑलरेडी आपको बहुत सारे पेंट और मटेरियल दिए हुए हैं Revit में। हम यहाँ से वॉल पेंट में जाएंगे, उसमें भी आपको ग्लोसी, मैट, वो बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे। यहाँ से वॉल पेंट में वॉल हटा देता हूँ तो पेंट में फिर से सर्च करता हूँ, मुझे और भी ऑप्शन चाहिए, वाइट ही रखना है। अभी अपीयरेंस लाइब्रेरी में मुझे वॉल पेंट आप देख सकते हो, यहाँ से पेंट में आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे, आप देख सकते हो वॉल पेंट। यहाँ पे मुझे वाइट पेंट सर्च करके उसको सिलेक्ट करना है। आप देख सकते हो बहुत सारे पेंट यहाँ पे है और उसमें भी ऑप्शन है वाइट जो है मेटालिक भी है और मैट और ग्लोसी दोनों ऑप्शन है हमारे पास। हमने यहाँ पे उसको मैट सिलेक्ट किया है और कुछ नहीं करना है, आपको अप्लाई करके ओके कर देना है। मैंने यहाँ पे ओके कर दिया। अभी फिर से मटेरियल बनाना है तो मटेरियल पे जाएंगे हम, आपको सेव करना है तो कर सकते हो आप। यहाँ पे फिर से क्रिएट न्यू मटेरियल, आइडेंटिटी में जाना है और उसको नेम देना है टू पॉइंट। हम यहाँ पे उसको मटेरियल का नेम क्या देंगे, अभी आप देख सकते हो कि यहाँ पे वॉल का ले लिया। अभी हमने डार्क लेमिनेट हम यहाँ पे लेते हैं। डार्क लेमिनेट में हमने यहाँ पे वुड सिलेक्ट किया, यूज़ रेंडर अपीयरेंस किया, एसेट ब्राउज़र में जाते हैं और यहाँ पे हम सर्च करते हैं उसको वुड। लेमिनेट सर्च करके देखता हूँ, लेकिन लेमिनेट में मेरे ख्याल से नहीं आएगा। उसको रिमूव करके मैं वुड सर्च करता हूँ। वुड में मेरे पास बहुत सारे ऑप्शन आप देख सकते हो। मुझे उसमें डार्क चाहिए, जैसे फ़ोटो में दिखा है वैसा सेम अगर नहीं भी मिलता तो भी कोई डार्क वाला मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। ये सिलेक्ट कर दिया है मैंने, एक वुड सिलेक्शन कर दिया मैंने अभी। यहाँ से आपको उसको पिक करना है, पिक करके उसका ये विंडो क्लोज कर दो और यहाँ पे आप देख सकते हो कि उसका इमेज दिखा रहा है, ऐसा वो दिखेगा। अप्लाई करना है और फिर से अगर मटेरियल बनाना है तो आपको आइडेंटिटी में जाना है, क्रिएट न्यू मटेरियल, फिर से आइडेंटिटी नेम लिखना है, थ्री पॉइंट में उसका वाइट, जो आप ड्रॉर में देख सकते हो वाइट लेमिनेट लगाया हुआ है, तो वो भी हम मटेरियल क्रिएट कर ही लेते हैं साथ साथ में। यहाँ से मैं वुड सिलेक्ट करूँगा, ग्राफिक्स यूज रेंडर अपीयरेंस रखूँगा और यहाँ से एसेट ब्राउज़र में जाके वुड करके मैं सर्च करता हूँ। मुझे वाइट बेस चाहिए तो यहाँ पे मैं वाइट ओक, वाइट ओक ये वाला सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ से उसको अपने प्रोजेक्ट में अप्लाई करवाता हूँ। यहाँ से मैंने अभी एक पिक कर लिया है। पॉपुलर में देखता हूँ, चलो पॉपुलर, लेकिन अभी थोड़ा अलग है। और कोई वाइट में पेंट में जाते हैं, चलो, क्योंकि प्योर वाइट चाहिए मुझे, तो वो वाले थोड़े वुडन शेड अलग पड़ते हैं, अलग दिखते हैं। यहाँ पे जाके मैं पेंटेड वाइट वाला लेता हूँ वुड और यहाँ से क्लोज कर लेता हूँ विंडो और अभी ये सही लगता है मुझे, अप्लाई करके ओके कर देता हूँ। तो हमारे पास जो भी मटेरियल अप्लाई करने हैं वो हमारे पास है। अभी उसको कैसे अप्लाई करते हैं वो देखते हैं। आप देख सकते हो कि इमेज में यहाँ पे मैं पूरा ऊपर का जो पार्ट है, जो एक्सट्रूजन वाला, पहले वॉल में हम पेंट कर लेते हैं। पी टी एंटर करोगे आप तो पेंट आ जाएगा, विंडो खुलेगी और वो सिलेक्ट करके आपको दीवार पे उसको लगाना है। अभी नीचे फ्लोर पे भी मैं कुछ सेट कर देता हूँ। यहाँ पे से टाइल पोर्सेलिनो या ऐसी कुछ ग्रे वाली ये मोज़ेक टाइल मैं ले लेता हूँ। तो फ्लोरिंग में और दीवार पे मैंने अप्लाई कर दिया है मटेरियल। और यहाँ पे अभी आप देख सकते हो कि डायरेक्ट उसके अप्लाई नहीं होगा वुड पे, क्योंकि वो एक्सट्रूजन वाला पार्ट है, तो उसको सिलेक्ट करना है, एडिट प्लेन में जाना है और इसके बाद आप उसके ऊपर पेंट कर सकते हो। तो मैं क्या करता हूँ, उसमें ये सिलेक्ट किया और मटेरियल का ऑप्शन है वहाँ पे उसको थ्री डॉट पे क्लिक करके यहाँ हमने जो बनाया है वो मटेरियल सिलेक्ट कर दिया और यहाँ से ओके कर दिया।
तो अभी आप देख पाओगे कि वो पूरा हमारा मटेरियल अप्लाई हो चुका है और यहाँ पे भी फिर से वही प्रोसीजर फॉलो करनी है। यहाँ पे भी मैंने वो वाला मटेरियल सिलेक्ट कर दिया, नीचे के जो ड्रॉवर है। अभी नीचे बेस जो है, जो है क्योंकि हमने एक्सट्रूजन तीन पार्ट में किया था तो मटेरियल भी तीन पार्ट में हमने तीन पार्ट में हमने अप्लाई करना रहेगा। अभी आप देख सकते हो कि tv Cabinet तो हमारा रेडी है, पर बीच में टीवी नहीं दिख रहा है, तो वो भी हम उसमें हम प्लेस करेंगे। इसके लिए हम यहाँ पे फ्रंट व्यू में जाते हैं सबसे पहले और यहाँ से आर्किटेक्चर में जाके और मॉडल इन प्लेस कंपोनेंट में गए तो यहाँ पे लोड फैमिली में जाना है और यहाँ से आपको लाइब्रेरीज में जाना है, इंडिया सिलेक्ट करना है और फर्नीचर वाला डिपार्टमेंट है उसमें जाके यहाँ आप देख सकते हो टीवी यहाँ पे रखा हुआ है। तो यहाँ से हमने टीवी ओपन किया और यहाँ से हम टीवी उसको प्लेस कराएंगे। <clears throat> अभी जो वॉल पे हमें प्लेस करना है वहाँ पे हम टीवी यहाँ से इस तरह से उसको प्लेस करवाएंगे। एक बार क्लिक किया लेकिन पीछे की ओर टीवी अभी है हमारा। अभी उसको हम कैसे वॉल पे लाएंगे वो देखते हैं। पहले उसको सिलेक्ट करना है और उसकी हाइट जो है वो ज़ीरो ऑफसेट है तो उसको ऑफसेट हमें तीन फीट करना है, अप्लाई करना है, क्योंकि तकरीबन नीचे से तीन फीट तक हमारा टीवी रहेगा। आप देख सकते हो कि पीछे की ओर हमारा टीवी लगा हुआ है। और यहाँ से पिक मॉडिफाई में जाना है और अलाइन कमांड लेना है। तो पहले वॉल सिलेक्ट करना है, वॉल के अलाइन में हमें लगाना है और हम उसको रोटेट करेंगे पीछे की ओर, क्योंकि आगे से हमें पीछे का लेवल नहीं दिख रहा। तो हम शिफ्ट और माउस राइट की को क्लिक करते हुए पूरा घुमाएंगे मॉडल और पीछे हमने क्लिक किया तो आप देख सकते हो कि वॉल के अलाइन में अभी टीवी आ गया। अभी उसको पूरी तरह से सेट करना है तो उसको यहाँ पे सिलेक्ट करना है और एरो की से आप जो भी स्थान पे उसे रखना है वो स्थान पे आप रख सकते हो। एरो की से ऊपर नीचे आगे पीछे, यानी चार दिशा में आप उसको मूव करवा सकते हो। आप देख सकते हो इस प्रकार से हमने टीवी भी प्लेस करवा दिया है। अभी फ़ोटो में जैसा दिख रहा था वैसा ही हमने एक मॉडल, एक 3D मॉडल तैयार किया है। अभी इसमें आप देख सकते हो कि बीच में हमें शटर, जो नीचे के भाग में शटर दिए थे वो शटर नहीं दिख रहे, तो चलो उसके शटर भी बनाते हैं। फ्रंट एलिवेशन में जाते हैं, फिर से आप देख लो यहाँ पे पूरा अच्छा हमारा मॉडल तैयार हो चुका है। आप देख सकते हो कि नीचे वाइट कलर के तीन शटर बताए हैं, वो हमने नहीं बनाए। तो फ्रंट व्यू में जाते हैं और यहाँ से उसके शटर भी एक्सट्रूजन की मदद से उसको तैयार करते हैं। वायर फ्रेम मोड में हम जाते हैं क्योंकि लाइन सभी अच्छी तरह से दिखे। Architecture component, model in place, furniture उसमें सिलेक्ट करते हैं।
या केस वर्क भी चलेगा, ओके। और यहाँ पे हम एक्सट्रूजन कमांड लेंगे, पहले वाला जो है एक्सट्रूजन सिलेक्ट किया, फिर यहाँ से हम उसका प्लेन सिलेक्ट करेंगे, सेट में जाएंगे, यहाँ से हमारा प्लेन सेट है। पॉइंट फाइव इंचज़ का ऑफसेट लेते हैं क्योंकि वो जो है ये लाइन से बाहर आधा थोड़ा रहेगा, जो टोटल वो, पार्टीशन की थिकनेस है तो दोनों बाजू आधा आधा उसका हो, होगा, तो उसके लिए हमने पॉइंट फाइव इंचज़ का उसका ऑफसेट लिया। अभी यहाँ पे ऑफसेट की ऊपर की लाइन के लिए ज़रूरत नहीं है तो हम उसको ज़ीरो करेंगे और फिर लाइन ड्रॉ करेंगे। अभी यहाँ पे हम उसको ज़ीरो करेंगे, ज़ीरो करके एंटर करना है, फिर वो लाइन उसके वो लाइन पे ही आएगी। एस्केप से कमांड से आप बाहर आ सकोगे। फिर से पॉइंट फाइव इंचज़ का हम ऑफसेट लेंगे और स्पेस बार से वो लाइन बाहर ड्रॉ करेंगे। फिर से यहाँ पे ज़ीरो करना होगा आपको, ज़ीरो एंटर, और नीचे की लाइन हम ड्रॉ कर लेंगे इस प्रकार से। तो जहाँ जहाँ ऊपर हमारा शटर दिखेगा वहाँ वहाँ हमने इस प्रकार से स्केच बना दिया। अभी ट्रिम एक्सटेंड कमांड लेंगे और दो लाइन वो जोड़ लेते हैं। स्केच रेडी है। अभी यहाँ पे हमें एक्सट्रूजन एंड कितनी थिकनेस चाहिए, तो हम उसका थिकनेस जो है शटर का थिकनेस, अभी प्लेन सिलेक्ट नहीं था तो पिक प्लेन करके ये ले लिया हमने। और यहाँ पे अभी वन फीट सिक्स इंचज़ बता रहा है तो उसको हम थिकनेस पॉइंट फाइव इंचज़ लेते हैं। पॉइंट फाइव इंचज़ का थिकनेस लिया और यहाँ पे उसको ओके कर दिया। तो बीच वाला जो बंद शटर था वो ये ओके होते ही हमारा शटर यहाँ पे आ जाएगा।
अब शेडेड में जाके या कंसिस्टेंट कलर में जाके हम उसको देख सकते हैं। अभी ओके करते हैं तो हमारा शटर अभी बीच वाला रेडी है। अभी आर्किटेक्चर में जाना है और यहाँ पे हम जो थिकनेस है वो हाइट है वो देखनी है, क्योंकि अभी शटर खुला बताना है। तो कतरी, तकरीबन ग्यारह इंचज़ का है वो शटर जो हाइट है उसकी। तो अभी हमें जो शटर बताना है वो खुला बताना है, इसीलिए हमने उसकी जो शटर की हाइट थी वो हमने देख लिया है। और अभी
कंपोनेंट में जाना है और सॉरी कंपोनेंट में जाके मॉडल प्लेस में जाना है। प्लेस सर कंपोनेंट में नहीं जाना था। यहाँ से हमें केस वर्क सही है, ओके कर दिया मैंने और फिर से ओके किया। और यहाँ पे हमें set pick a plane plane set करना है। और यहाँ पे ये वाला जो दार है, जो बॉर्डर है, वो सिलेक्ट करनी है, क्योंकि जो हमारा शटर आएगा वो बॉर्डर पे आएगा। तो हमारा प्लेन जो है सेट हो गया है और यहाँ से हम एक्सट्रूजन कमांड लेंगे उसका। यहाँ से हमें शटर स्टार्ट करना है और यहाँ से लेके अभी जो दो शटर के बीच थोड़ा गैप रहेगा तो हम क्या करेंगे, थोड़ा गैप तक उसको रखेंगे। तो आप देख सकते हो थोड़ा गैप हमने रखा है और पॉइंट फाइव इंचज़ की थिकनेस हमने रखी थी शटर की, तो इतनी थिकनेस यहाँ पे हम बताते हैं। और फिर से ये जो पूरा स्केच है उसको रेक्टेंगल में क्लोज करते हैं, या आप पूरा भी उसको बता सकते हो, जैसे कि वन इंच का शटर भी बता सकते हो। यहाँ पे हम वन इंच का रखेंगे क्योंकि ऊपर फिर गैप दिखेगी, तो वो गैप मुझे नहीं दिखानी है। एक्सट्रूजन एंड है वो ग्यारह पॉइंट फाइव इंचज़, जैसे हमने देखा था शटर की हाइट है ग्यारह पॉइंट फाइव इंचज़, वो हम एक्सट्रूजन एंड वहाँ तक रखा है और यहाँ से उसको एंटर कर दिया है। तो एक शटर हमारे पास रेडी है, वो ही सेम शटर यहाँ पे दूसरा में चाहिए तो उसमें कॉपी कमांड लेते हैं, सिलेक्ट तो है ही है, और यहाँ से उसको प्लेस करवाते हैं। मिड पॉइंट हमने सिलेक्ट किया लेकिन मिड पॉइंट से शायद नहीं सिलेक्ट होगा, तो फिर से उसको सिलेक्ट कॉर्नर से करके उसको करवाते हैं। मिड पॉइंट हमारा नहीं प्लेस हो रहा है तो कोई बात नहीं, हम उसको कॉर्नर से भी उसको प्लेस करवा सकते हैं। कॉपी कमांड लिया और यहाँ से कोने से उसको पिक करके, क्योंकि शटर साइज सेम ही है दोनों, तो यहाँ पे हमने प्लेस करके ओके कर दिया। अब आप देख सकते हो थ्री डी व्यू में आप जाओगे तो आप देख सकते हो दो शटर आपको ओपन मिलेंगे और बीच वाला जो शटर है आपको बंद मिलेगा। तो अभी प्रॉपर जो फोटो में दिखा था वो ही हमने यहाँ पे बनाया है। अभी उसके ऊपर मटेरियल अगर अप्लाई करना हो तो आप यहाँ पे शटर सिलेक्ट करना है उसको और यहाँ पे जाके एडिट प्लेन में जाना है, फिर से वो शटर सिलेक्ट करना है जिसका आपको मटेरियल अप्लाई करना है। और मटेरियल की कैटेगरी में जो मटेरियल हमने बनाया था टू नंबर का, सॉरी थ्री वाइट लेमिनेट वाला, वो यहाँ पे सिलेक्ट कर देना है। अभी आप देख सकते हो हमने ये टेक्स्ट कॉपी करवा ली और यहाँ से क्या करना है, ओनली टेक्स्ट को पेस्ट करना है, तो वही मटेरियल अप्लाई हो जाएगा ऑटोमेटिकली। वो भी हो गया और बीच वाले शटर में अभी बाकी है तो वो सिलेक्ट करते हैं हम।
फिर से एडिट प्लेन में जाएंगे, एडिट इन प्लेन में जाएंगे और फिर से शटर सिलेक्ट किया और यहाँ पे आप देख सकते हो मटेरियल में control A control V apply okay. तो हमारा ये शटर का जो मटेरियल था वो भी था हो गया। अब एंस्केप में रेंडरिंग देखते हैं कैसा दिखता है। एंस्केप में जाके उसका रेंडरिंग हम देखते हैं तो आप देख सकते हो कि हमारा वॉल कैबिनेट जो हमने यहाँ पे पिक्चर में शो हो रहा है वैसा ही हमने एक मॉडल तैयार किया है। टू डी भी बनाया AutoCAD में और 3D भी बनाया। आशा करता हूँ आज का वीडियो आपका पसंद आया होगा। प्लीज़ वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें अपने मित्रों के साथ, और अगर अब तक civil guru चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दे और ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दे ताकि मेरे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। Thank you so much, take care, bye bye. मिलते हैं नए आगे एक और नॉलेजेबल वीडियो के साथ। कोई अगर सुझाव हो तो वो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें ताकि हमें वीडियो बनाने में पता चले कि आपको क्या चाहिए और हमारा भी वर्क उससे वर्क में हमारा निखार आए। Thank you so much, take care, bye bye. मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ।